इसमाइल सामने और ये बोलर ने भागना स्टार्ड किया और ये गूड सीक्स हो वाटा सिक्स यार बहुत अच्छा सिक्स था पठान की तरफ से सुपर पावर और ये पिर से शीक्स गुड शीक्स और चाशार था सुपर पावर पठान पावर उकरास के बोलर ओ ये अच्छी शौर थी आफ पे खेल दिया एक स्कूर के लिए और ये और किसमात हुई ये सामना करेंगा अफस ताहर अब बोलिंग पे आए सुहेब वट्टू बागना ओ ओ गुड शार्च और ये फिल्डर को बॉल चीरती हुए फिल्लिंग पे एक स्कूर के लिए खेल दिया अभी आवर मुकंबल हुआ और तो बॉलिंग पे राय अजर बहुत अच्छे बोलर है अब भी देखते हैं कि क्या बनता है सामने है ताहर वट्टू बहुत अच्छे बैट्समेन हाफस ताहर और यह बॉलिंग पे राय अजर यह देख सकते हैं बॉल हाथ में पकड़ा हुआ है और यह बागना शुरू कि अमपायर को क्रास किया और यह बॉल की और यह आफस के तरफ से अच्छी शाट थी लेकर यह दो रॉन्स के लिए बाग रहे हैं और यह दो लेने में काम जाओ यह फिर से बॉलिंग के लिए बागे अजर और सामना करें के ताहिर और यह नोबाल पर यह देखते हैं फिल्डर ने कैच किया और यह नोबाल नोबाल जी किन नोबाल है कोई चीज नहीं आच्छा कैच दाशानी की तरफ से सामने करेंगे इसमाईल पाठाअ सुपर पावर पाठाअ फ्री हेट का सामना करेंगे और ये गृट और ये अमपायर पे क्रास और ये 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 ओ गूड बॉल, अच्छी बॉल थी, अभी मैंने लास्ट बॉल पे केश किया है और ये अज़र बहुत अच्य बॉल रही है ये तेख सकते हैं आप और ये हाफस ने अच्छा शौट केला है और वो दो रूंस के लिए कॉल है और यकीनन दो स्कोर है बहुत अच्छी फिल्डिंग शानी की तरफ से अब ये अज़र बहुत अच्छी बॉलिंग कर रहा है बगार किसी बॉंटरी के अब ये भागना स्टार्ट किया अब ये हाफस की जाम से अच्छा शौट और ये भागते हुए अज़र और अज़र ने और कैश ड्रॉप ड्रॉप कर दिया और ये बिल्कुल बिल्कुल इज़ी कैई था ड्रॉप कर दिया अब ये देख सकते हैं कि बहुत अच्छी बॉलिंग का मुझारा कर रहे हैं राय अजर कैश पे बिल्कुल ओ ये शीक्स हाफस की जानब से लॉंग उन पे शीक्स ओ बहुत अच्छा सीक्स था आखरी बॉल पे एक सीक्स लगा दिया और ये टीसरा ओवर है पहली बॉल और ये फूर्स पीछे की जानब फूर रंस के लिए अच्छी शाट के लिए लेकर फूर्स इसमाईल बहुत अच्छे बैटसमेन है ये चाहते कि हर बॉल को पौंटरी में तबदील करें क्योंकि बहुत अच्छे बैटसमेन माने जाते हमारी इदर ग्राउंड के अभी ये इंपायर को क्रास किया बॉलर ने और ये और ये बीग सीक्स ओ वाटा सीक्स यार कमाल का सीक्स था बहुत अच्छा शाट था इसमाईल की तरफ से अभी ये बॉलर ने भगना स्टार्ट किया और इसमाईल की जानब से एक और सीक्स इसमाईल की जानब से लमबा सीक्स जो बिलकुल बॉलर को समझ नहीं आ रही कि कहां बॉल डालनी है बिल्कुल अच्छी सिक्स लगा रहे हैं ये दो बॉल पे दो सिक्स इसमाईल पठान की तरफ से सुहिब वट्टू को और ये भागना करास किया और ये तीसरा भी सिक्स वाटा सिक्स यार तीन बॉलों पे तीन लंबे लंबे च्छके दे मारे इसमाईल पठान ने बिल्कुल आया इनको बहुत गुस्सा है क्योंके पहली इनक में इनको बिल्कुल बैटिंग नहीं मिली और अभी ये अपनी बैटिंग का लोहा मनवा रहे हैं तीन बॉलों पर तीन चिक्स लगा दिया और बहुत अच्छी शॉर्ट के लिए हैं बिलकुल प्रफेक्ट थी बॉल और उनको बॉंटरी में चेंज किया अभी ये इस वर की फॉर बॉल है और ये और ये बीट हुए ये बिलकुल वही सेम शॉर्ट केलना चाहते थे लेकन ब बॉलर ने भागना शुरू के अमपायर को क्रास किया और ये फिर से वाइट बॉलर बिलकुल परेशान है कुछ समय नहीं कहां पर बॉल डालना है बहुत अच्छी बैटिंग कर रहा है इसमाइल पठान ये स्वेवर टू बॉलर है और सामना इसमाइल पठान करेंगे ये सुपर पावर और फिर से वाइट लगाता है तर तीन वाइडें कर चुके हैं लगता है कि कुछ बॉलिंग में मसला आ रहा है शायद बॉलिंग बहुत अच्छी बॉलिंग और उससे बहुत अच्छी बैटिंग कर रहा है इसमाइल पठान अभी ये भागना स्टार्ट के इंपर क्रास किया और फिर से वाइट फोर वाइड हो चुकी है इसमाइल पठान बहुत अच्छी बैटिंग कर रहा है अच्छी इसमाइल और ये स्वेवाटू फिर बॉलिंग पे अक्शन दिखाएंगे और ये ओ बीट हुए वाच्छा बॉल गुट अच्छी बॉल थी लेकर कुछ समझ नहीं पाए चार अंस बाकी और और के लिए आजा रहे हैं बाबा क्रिकट आफ बाबा आफ क्रिकट क्रिकट का बाबा बीचार स्कोर रह गया है और ये बाबा अपने जोर दिखाएंगे बालिंग पे और हाफ़स सामने आए और अच्छी शौर थी लेकर फिल्डिंग भी बहुत अच्छी की और ये सामने आगे इसमाइल पठा बहुत अच्छी बैट इसमाइल पठान के तरफ से हर और में तीन और चार सिक्स लगाएं और ये मैच अपने नाम कर लिया है तीन शार्याद एक और में अपने नाम कर लिया सिक्स्टी टू का टारगर था बिल्कुल असानी के साथ चेज़न कर लिया